जय हिंद दोस्तों, तो आज हम देखेंगे अपना set number 84 5000 plus MCQ MARATHON series को। सो दोस्तों आज भी क्या है, हम अपने 20 क्वेश्चंस को देखेंगे और आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, कहता है consider the following statement regarding article 15 right to equality of the Indian constitution. So दोस्तों यहाँ पर ये आर्टिकल 15 के बारे में बात कर रहा है। जैसे आपको पता है जो हमारे फंडामेंटल राइट्स है वो हमारे आर्टिकल 12 से लेकर के 35 के बीच में देखने को मिलता है और टोटल हमारे 6 फंडामेंटल राइट्स की कैटेगरी है। जैसे अगर हम पहले की बात करें, जैसे हमने क्लासीफाई कर रखा है इन आर्टिकल्स को, जैसे 14 से 18 में हमारे राइट टू इक्वालिटी के रहते हैं, राइट टू फ्रीडम हमको देखने को मिलते हैं 19 से 22 से लेकर ऐसे, फिर 23 से 24 एक कैटेगरी में, फिर यहाँ पर 25 से 28 एक कैटेगरी में, 29 30 माइनॉरिटीज़ और 31 वाला राइट जो है वो फंडामेंटल राइट प्रॉपर्टी का था, वो हटा दिया गया था 44 अमेंडमेंट 1978 में। फिर आर्टिकल 32 यानी कि राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, इस तरीके से हमने आर्टिकल्स को क्लासीफाई कर रखा है। तो जो आर्टिकल 15 है वो हमको कहाँ देखने को मिलता है, राइट टू इक्वालिटी वाले में देखने को मिलता है। तो कहता है देखो अब हमने ट्रिक्स भी देख रखी हैं इसकी, जो फंडामेंटल राइट्स की है वो ट्रिक है पढ़े यूटी साम्स बोलिएट है पमटिल है। तो अब यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर ये बात कर रहा है आर्टिकल 15 की, यानी कि डिस्क्रिमिनेशन को रोकता है। कहता है कि state prohibit the discrimination on the basis of religion, race, caste, यहाँ पर सी से कास्ट हो जाएगा, यहाँ पर फिर आ जाएगा हमारा सेक्स, प्लेस ऑफ बर्थ। तो यहाँ पर पांच चीज़ों के बारे में बोलता है, यहाँ पर सरकार जो है डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकती इन पांच चीज़ों को लेकर के। तो पहली स्टेटमेंट है it prohibits the state from discriminating against any citizen on the basis of place of residence. So दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो आर्टिकल नंबर 15 है ना वो पांच चीज़ों को तो रोकता है, लेकिन यहाँ पर जो रेसिडेंस वर्ड आ रहा है तो याद रखना इसको क्या है, इसके बेसिस पर सरकार डिस्क्रिमिनेशन कर सकती है। तो यहाँ पर कह रहा है कि सरकार को ये रोकता है, तो हमारा जो है ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। सेकंड कहता है under this article the state has been empowered to make special provision for women and children. So दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो सरकार है ना वो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन कर सकती है, जैसे अपलिफ्टमेंट के लिए कोई वुमेन हो गई या फिर चिल्ड्रन हो गए या फिर एस सी एस टी हो गई, इनके अपलिफ्टमेंट के लिए। तो यहाँ पर कह रहा है कि ये वाली स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। थर्ड क्या था, it allows the state to make any special provision regarding minority educational institution. So दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। जो माइनॉरिटी वाले हमारे आर्टिकल्स आते हैं वो आर्टिकल 29 और 30 के अंदर में देखने को मिलते हैं, ना कि आर्टिकल 15 के अंदर में। तो हमारा क्या है, सिर्फ और सिर्फ इसमें सेकंड स्टेटमेंट ठीक रहेगी। सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, कहता है which one of the following group of languages are included in the eighth schedule of the constitution of India. So दोस्तों यहाँ पर शेड्यूल्स के बारे में बात कर रहा है। तो आपको पता होगा कि जैसे जब हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था 1950 में कंप्लीट हो गया था और आज चल रहा है 2023। तो जब 1950 में कॉन्स्टिट्यूशन बनकर तैयार हो गया था तो हमारे उस टाइम पर जो टोटल शेड्यूल्स थे ना उस टाइम पर 8 हुआ करते थे। आज की डेट में 2023 की बात करें तो हमारे टोटल शेड्यूल्स 12 हैं। तो अब इस शेड्यूल्स की जैसे आपको पता है एक ट्रिक है जिसका नाम है टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम।
तो अब यहाँ पर क्या है कि एक तरीके से एट्थ शेड्यूल के बारे में बात कर रहा है, यानी कि जो एट्थ शेड्यूल है ना वो हम हमारे ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में बात करता है। तो अब यहाँ पर जो लैंग्वेजेस है, तो जब 1950 में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो टोटल हमारी जो एट्थ शेड्यूल में लैंग्वेजेस थी वो टोटल 14 लैंग्वेज थी। लेकिन अगर आप 2023 की आज बात करोगे तो टोटल हमारी 22 लैंग्वेजेस देखने को मिलते हैं इस एट्थ शेड्यूल के अंदर में। तो यहाँ पर क्या होता है, टाइम टू टाइम हमको अमेंडमेंट देखने को मिलता है। तो जब पहला हमको तीन अमेंडमेंट इसमें देखने को मिलता है, अब जैसे पहला अमेंडमेंट होता है 1967 में, फिर 1992 में, फिर 2004 में। तो जब चौ-, जब चौदह लैंग्वेज होती थी इसके अंदर में, तो हमारी जो 1967 में अमेंडमेंट होता है तो यहाँ पर जो सिंधी लैंग्वेज है उसको इंक्लूड करा गया। तो अब यहाँ पर टोटल हमारी लैंग्वेज कितनी हो गई, 15 हो गई। 1992 में प्लस तीन लैंग्वेज और ऐड करी तो हमारी टोटल लैंग्वेज कितनी हो गई, 18 हो गई। फिर 2004 में क्या होता है, चार लैंग्वेज को और ऐड ऑन करा जाता है तो हमारी टोटल एट्थ शेड्यूल में 22 लैंग्वेज हो जाती है। तो इस तरीके से क्या है हमारी लैंग्वेज का एक तरीके से क्रोनोलॉजी में हमने क्या देखा, एक तरीके से इम्प्रूवमेंट देखा इसमें। फिर याद रखना मेन बात इसमें यह है कि हमारे इन एट्थ शेड्यूल में जो 22 लैंग्वेज है इसके अंदर में हमारी इंग्लिश लैंग्वेज नहीं आती। तो अगर आप यहाँ पर इंडिया की बात करोगे ना तो डिफरेंट रीजन्स में डिफरेंट लैंग्वेज देखने को मिलती है। जैसे हमारी यहाँ पर क्या हो गई, गुजराती हो गई, तमिल की तमिल, तमिल हो गई, हमारी यहाँ पर कन्नड़ हो गई, तेलुगु हो गई, कश्मीरी हो गई, डोगरी हो गई, नेपाली हो गई, सिंधी हो गई, हिंदी हो गई, संस्कृत हो गई। इस तरीके से क्या है हमारी लैंग्वेजेस इसके अंदर में। तो कहता है कि इनमें से कौन सी लैंग्वेज हमारी इंक्लूडेड है। तो देखो दोस्तों जिसमें इंग्लिश इंग्लिश आ रहा है सबको एलिमिनेट कर दो। जैसे इसमें इंग्लिश आ रहा है, इसमें इंग्लिश आ रहा है, तो अब यहाँ पर क्या है कि हमने ये वाली पूरी एलिमिनेट कर दी। अब यहाँ पर क्या कहता है संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़, हिंदी, तो ये वाली चारों जो है हमारी यहाँ पर स्टेटमेंट हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर जैसे तुल्लू है, ये तुल्लू हमारी लैंग्वेज नहीं है बाईसवें लैंग्वेज के अंदर में, तो यहाँ पर क्या है हमारा सेकेंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, कहता है consider the following statement with reference to subordinate court in India. So दोस्तों यहाँ पर कोर्ट्स के बारे में बात कर रहा है, तो आपने देखा होगा सबसे ऊपर जो हमारी सुप्रीम कोर्ट आती है, फिर उसके बाद में हाई कोर्ट आती है, उसके बाद में हमारी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आती है। आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी देखोगे हमारी क्या है सिविल कोर्ट होती है, और सिविल कोर्ट के बाद में एक होती है हमारी सिविल कोर्ट, दूसरी होती है हमारी क्रिमिनल कोर्ट। तो अब यहाँ पर क्रिमिनल कोर्ट है ना, इसको सेशन कोर्ट भी बोला जाता है, जो क्रिमिनल केसेस की सुनवाई करता है तो उसको सेशन जज भी बोला जाता है। तो यहाँ पर आपको ऐसे थोड़ी सी छोटी सी क्रोनोलॉजी पता होनी चाहिए। कहता है they have uniform organisational structure and jurisdiction throughout India. So दोस्तों ये सब ऑर्डिनेट कोर्ट के बारे में बात कर रहा है, यानी कि इन वाले कोर्ट्स के बारे में बात कर रहा है, सब ऑर्डिनेट कोर्ट के बारे में। तो इंडिया में क्या है कि हमको डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, तो यहाँ पर क्या है कि हमको सब ऑर्डिनेट कोर्ट में भी डिफरेंट रीजन्स में डिफरेंट हमको क्या है ज्यूरिसडिक्शन देखने को मिलती है, यानी कि ये यूनिफॉर्म नहीं है। तो पहली स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाएगी।
फिर सेकंड स्टेटमेंट कहता है सेशन कोर्ट, यानी कि जो हमारे ये वाले सेशन कोर्ट है, has, has power to impose sentence up to life imprisonment but not capital punishment. So दोस्तों ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। अब हमारे जो सेशन कोर्ट है ना, क्रिमिनल कोर्ट, सपोज करो कोई यहाँ पर क्या है कि किसी को गोली मारकर चला गया, तो यहाँ पर क्या करा इसने गोली मारी और यहाँ पर सात लोगों की मृत्यु हो जाती है, तो ये सेशन कोर्ट क्या करता है, इसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सज़ा भी सुना सकता है, प्लस यहाँ पर कैपिटल पनिशमेंट यानी कि डेथ पेनल्टी भी यहाँ पर इसको दे सकता है। लेकिन ये जो कैपिटल पनिशमेंट सुनाई जाएगी ना, इसको कंफर्मेशन करने के लिए क्या है, हाई कोर्ट के पास में भेजा जाएगा। तो याद रखना सेशन कोर्ट यहाँ पर पहुँचा सकता है, तो इस वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो हमारा जो कर-, दोनों स्टेटमेंट गलत है, तो हमारा आंसर इसमें डी हो जाएगा, यानी कि दोनों स्टेटमेंट गलत है। फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं, कहता है it established a पंद्रह member council of India to assist the secretary of state of India, the court of directors and the board of control of the British East India Company were scrapped. The act made India a direct British colony. So दोस्तों यहाँ पर देखो आपने देखा सोलह सौ में क्या है, सबसे पहले इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को मोनोपोली यानी कि चार्टर मिल जाता है। फिर सत्रह सौ सत्तावन में बैटल ऑफ प्लासी होती है। फिर उसके बाद में आप देखोगे सत्रह सौ तिहत्तर में जब रेगुलेटिंग एक्ट आता है ना, तो इसके अंदर में क्या होता है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर बनाए जाते हैं। अब इसके बाद में क्या होता है कि सत्रह सौ तिहत्तर में के बाद में अट्ठारह सौ सेवनटीन एट्टी फोर में क्या है, पिट्स इंडिया एक्ट लाया जाता है। इसके अंदर में बोर्ड ऑफ कंट्रोल को बनाया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि धीरे धीरे करके इंडिया ने क्या करा, डुअल गवर्नमेंट को स्थापित कर दिया इंडिया के अंदर में। तो जो ये कोर्ट ऑफ डायरेक्टर थे, इसके पास क्या है, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन का काम धाम देखने को बोला, लेकिन जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल थे इसका काम बोला जो भी इंडिया के अंदर में रिवेन्यू डिपार्टमेंट होगा, जो भी मिलिट्री अफेयर्स होंगे, ये मिल-, ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल करेंगे। लेकिन तो यहाँ पर क्या है कि ये जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है ना, इसको डायरेक्ट कौन गवर्न कर रहा था, ब्रिटिश सरकार यहाँ पर गवर्न कर रही थी। लेकिन ये जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर है इसको कौन गवर्न कर रहा था, यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी इसको गवर्न कर रही थी। तो हम कह सकते हैं इंडिया के ऊपर में दोनों यहाँ पर गवर्न कर रहे थे, ब्रिटिश सरकार भी और ईस्ट इंडिया कंपनी भी, अपने अपने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल के साथ मिल करके। फिर ये क्या है, सेवनटीन एट्टी फोर की कहानी चलती है। लेकिन जब आपने देखा अट्ठारह सौ सत्तावन में क्या होता है, पहली लड़ाई लड़ी जाती है फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, तो एटीन फिफ्टी एट में क्या होता है, यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट लाया जाता है, जिसको गुड गवर्नेंस एक्ट भी बोला जाता है। तो इसके अंदर में क्या करा, ये एबॉलिश कर दिए गए, यानी कि board of control, board of control को भी एबॉलिश कर दिया गया और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को भी हटा दिया गया। तो यहाँ पर क्या होता है, ये एटीन फिफ्टी एट की बात होती है, तो हमारा जो आंसर होगा इसके अंदर में ए हो जाएगा। अब फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, कहता है consider the following features, stable government, prevent autocracy, narrow representation. कहता है which of the above features will be a benefit after adopting the presidential system in India. So दोस्तों यहाँ पर देखो आपने देखा होगा कि हमारी जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ना वो दो ज़्यादा फेमस देखने को मिलती है। एक है हमारी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, दूसरी होती है हमारी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। तो आपने देखा होगा जब हमारा इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहा था तो यहाँ पर डिबेट चल रही थी कि हम parliamentary form of government choose करें या फिर presidential form of government choose करें। तो यहाँ पर जो हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी कि जो हमारे फ्रेमर्स थे उन्होंने पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट को चूज़ करा, क्योंकि यहाँ पर बताया कि यहाँ पर क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी देखने को मिलती है हमारी एम पी एम एल एस की, यानी कि मोस्टली एम पीज़ की, लेकिन प्रेसिडेंशियल सिस्टम में हमको रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं देखने को मिलती। तो हमारे प्रेसिडेंशियल सिस्टम का बेनिफिट ये है कि यहाँ पर हमको स्टेबिलिटी देखने को मिलती है, लेकिन पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में हमको नहीं देखने को मिलती। और यहाँ पर ये बोला गया कि जो हमारे इंडियन लोग हैं ये क्या है, बहुत ज़्यादा फैमिलियर है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से, ना कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम से। इस वजह से क्या है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को चूज़ करा जाता है। तो यहाँ पर प्रेसिडेंशियल सिस्टम फॉर्म की बात करी जा रही है। तो यहाँ पर क्या था, स्टेबल गवर्नमेंट होता है। सो दोस्तों ये स्टेटमेंट ठीक है। सेकंड क्या था, प्रिवेंट ऑटोक्रेसी। सो दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत है। जैसे यहाँ पर सपोज करो जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम है वो यूएसए के अंदर में देखने को मिलता है, तो यहाँ पर जो होता है ना प्रेसिडेंट, वो हमारा क्या होता है, वो हेड ऑफ स्टेट भी होता है और वो हेड ऑफ गवर्नमेंट भी होता है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर इसका, इसका बस चले ना तो ये क्या है कि ऑटोक्रेसी कर सकता है, यानी कि ये तानाशाह बन सकता है, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि ये रिस्पॉन्सिबल नहीं होता वहाँ का जो लोअर हाउस है यानी कि कांग्रेस है। फिर कहता है नैरो रिप्रेजेंटेशन होता है, ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। इसके अंदर में क्या है कि कोई अगर वहाँ का एमपी नहीं होगा तो अपनी मर्जी से प्रेसिडेंट किसी और बंदे को भी यहाँ पर बुला सकता है अपनी कैबिनेट के अंदर में, यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पर एक्सपर्ट लोगों का रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि अगर कोई इंडिया के अंदर में कोई इलिटरेट एमपी है, इसको क्या है कि एक ऊंची पोस्ट को भी दे दिया जा सकता है। तो हमारा क्या है कि नैरो रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलता है पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट में। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमारी पहला ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है with reference to article number 16 consider the following statement. So दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो हमारा आर्टिकल नंबर 16 है वो एम्प्लॉयमेंट के बारे में बोलता है, यानी कि सरकार क्या है इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगी एम्प्लॉयमेंट के लिए जो भी पब्लिक ऑफिस है इसके अंदर में, यानी कि कोई वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी। तो ये एम्प्लॉयमेंट के बारे में बात करता है। कहता है it is confined to appointment to an office under the state. So दोस्तों ये बिल्कुल स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। सेकंड कहता है under this article the state can not grant reservation in the promotion. ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। दोस्तों आपने देखा होगा कि आर्टिकल 16 क्लॉज 4 यहाँ पर कहता है कि सरकार एम्प्लॉयमेंट के अंदर में जैसे प्रमोशन वगैरह हो गया, यहाँ पर क्या है कि ये एक तरीके से रिजर्वेशन दे सकती है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो पहली स्टेटमेंट यहाँ पर होगी। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। कहता है consider the following statement regarding the constituent assembly. So दोस्तों यहाँ पर क्या है कि आपने इतनी बार ये वर्ड सुन लिया होगा, आपको भी चीज़ों को याद हो गई होगी। तो जैसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की बात करता है तो जैसे पहला सेशन हमने देखा 9 दिसंबर को होता है, फिर सेकंड सेशन 11 दिसंबर को होता है, 13 दिसंबर को थर्ड सेशन होता है। तो अब यहाँ पर देखो आपको पता होगा कि जैसे प्रेसिडेंट भी होते हैं हमारी इस असेंबली के अंदर में, कुछ वाइस प्रेसिडेंट भी होते हैं हमारे असेंबली के अंदर में। तो जब पहला सेशन चल रहा था ना तो उस टाइम पर क्या है कि देखो दो प्रेसिडेंट हमको देखने को मिलते हैं, एक टेम्परेरी प्रेसिडेंट की बात करी जाएगी और एक परमानेंट प्रेसिडेंट की बात करी जाएगी।
तो उस टाइम पर क्या है कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर में सबसे जो ओल्ड मैन थे वो थे उस टाइम पर हमारे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। तो जिसकी वजह से जो पहला सेशन होता है तो यहाँ पर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को क्या है यहाँ पर प्रेसिडेंट बनाया जाता है, लेकिन ये टेम्परेरी प्रेसिडेंट होते हैं, है ना। और यहाँ पर दो वाइस प्रेसिडेंट बनाए जाते हैं। जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं वो होते हैं हमारे एक वी टी कृष्णमाचार्य और दूसरे होते हैं हमारे एच सी मुखर्जी। तो ये सारी की सारी चीज़ें होती है। फिर बाद में आता है ग्यारह दिसंबर का सेशन, सेकंड सेशन। तो यहाँ पर क्या है कि जो प्रेसिडेंट होता है, अब यहाँ पर राजेंद्र प्रसाद को बना जाता है हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का प्रेसिडेंट, और राजेंद्र सिन्हा को हटा दिया जाता है। और वो वैसे भी टेम्परेरी प्रेसिडेंट है और राजेंद्र प्रसाद हमारे परमानेंट प्रेसिडेंट बन जाते हैं। तो दोस्तों ये भी बात आपको पता होनी चाहिए। कहता है doctor Sachchidananda Sinha was elected as a provisional president of the constituent assembly, बिल्कुल ठीक। V T Krishnamachari was the only vice president of the constituent assembly, गलत हो जाएगी। इसके साथ में हमारे एच सी मुखर्जी भी थे। थर्ड कहता है Muslim League was never a part of the constituent assembly, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। जब हमारा पार्टीशन नहीं हुआ था मुस्लिम लीग ने पार्टिसिपेट करा था, उसके बाद में ये विड्रॉ कर जाती है जब पार्टीशन हो जाता है। तो हमारा जो करेक्ट आंसर हुआ सिर्फ और सिर्फ पहली स्टेटमेंट ठीक होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रीएम्बल से रिलेटेड होगा। कहता है in the context of Indian polity which of the following statement best describe the term fraternity. So दोस्तों यहाँ पर ये जो वर्ड आ रहा है ना फ्रेटर्निटी, इसका मतलब होता है भाईचारा। तो अब यहाँ पर देखो आपने देखा होगा कि ये जो प्रियम्बल है ना आपको याद होना चाहिए ये बोलता क्या है। तो और आपको ये भी याद होना चाहिए कि ये जो प्रियम्बल है हमने यूएसए से अडॉप्ट करा है। कहता है we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure to all its citizens. So दोस्तों यहाँ पर ये जो वर्ड्स है ना sovereign socialist secular democratic republic justice liberty equality fraternity, तो यहाँ पर क्या है कि यही हमारे वर्ड्स हैं जो बेसिक स्ट्रक्चर बनाते हैं हमारे प्रियम्बल का। और सुप्रीम कोर्ट यही कहती है कि हमारा आप फंडामेंटल राइट्स में कुछ भी अमेंडमेंट करो तो हमारा बेसिक स्ट्रक्चर जो है वॉयलेट नहीं होना चाहिए। तो वो इन्हीं फीचर्स के बारे में सुप्रीम कोर्ट बात करता है। तो अब यहाँ पर देखो जस्टिस की बात करी जा रही है, यानी कि ये जस्टिस प्रोवाइड करेगा कॉन्स्टिट्यूशन हमारा सामाजिक भी, इकोनॉमिकली भी और पॉलिटिकली भी। हमको लिबर्टी आज़ादी देता है, हमको सोचने की, एक्सप्रेस करने की, बिलीफ की, फेथ की, वर्शिप की। इक्वालिटी की बात करता है, हमको स्टेटस भी प्रोवाइड करेगा, हमको अपॉर्चुनिटी भी प्रोवाइड करेगा और ये सारी चीज़ें इक्वालिटी सब में फैलाएगा भी। फ्रेटर्निटी भाईचारा, यानी कि हम अश्योर करेंगे जो डिग्निटी है इंडिविजुअल की और यूनिटी और इंटीग्रिटी हमारे देश की। In our constituent assembly the twenty six day of November. So दोस्तों आपको ये डेट पता होनी चाहिए, छब्बीस नवंबर 1949 को हमारा क्या है हमने अडॉप्ट कर लिया था, इनेक्ट कर लिया था और अपने आप को कॉन्स्टिट्यूशन दे दिया गया था। फिर उसके बाद में जो 26 जनवरी 1950 है इसको क्या करा था हमने, कॉन्स्टिट्यूशन को क्या करा एक तरीके से कमेंस कर दिया, यानी कि चालू हो गया था। तो यहाँ पर फ्रेटर्निटी का जो वर्ड है इसका मतलब पूछ रहा है, क्या था, it refers to the formation of collective consciousness leading to unity and integrity of the nation. So दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। फ्रेटर्निटी का मतलब होता है भाईचारा, हमको आपस में प्रेम मोहब्बत से रहना चाहिए सबको।
सेकंड कहता है it refers to the voluntary sharing of collective burdens by individuals for the welfare of the society, गलत। It refers to an attitude of respect and reverence towards fellow man. तो ये स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। हमारे जो भाईचारा, जो आपस में लोग बाग है, प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए, यही फ्रेटर्निटी का मतलब होता है। तो हमारा आंसर इसमें सी ऑप्शन हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, कहता है which of the following types of justice is mentioned in the preamble of the Indian constitution. So दोस्तों प्रियम्बल की बात कर रहा है और जस्टिस के बारे में बात कर रहा है। तो यहाँ पर आप देखोगे जस्टिस हमको कैसा दिया जाएगा, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल, तीन टाइप के जस्टिस की बात करता है। तो यहाँ पर कह रहा है social, political, economic, collective. So दोस्तों यहाँ पर शुरू के तीन हमको जस्टिस मिलते हैं देखने को, ना कि कलेक्टिव। तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा शुरू की तीन स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी, यानी कि वन टू थ्री हमारा यहाँ पर ऑप्शन ठीक हो जाएगा। तो आज का टेंथ क्वेश्चन देखते हैं, नहीं टेंथ नहीं ट्वेंटी है आज के क्वेश्चन। तो कहता है which of the following matters will be considered under the original jurisdictions of high court in India. So दोस्तों यहाँ पर आप सुनो, एक होता है ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन। तो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब होता है कि यहाँ पर जो सबसे पहले सुनवाई होगी ना, वो यहाँ पर हाई कोर्ट के पास में जाएगी, यानी कि, और याद रखना इसका मतलब ये नहीं है कि अपील वाले जो केसेज आते हैं वो यहाँ पर डायरेक्ट वहाँ पर नहीं जाएंगे। तो सबसे पहले सुनवाई हाई कोर्ट के पास में होगी, ऐसा नहीं है अपील कर दी कि पहले सेशन कोर्ट में मामला चल रहा था उसके बाद में हाई कोर्ट के पास चला गया, तो इसको ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन नहीं कहते। तो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन को हम एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन भी कहते हैं, यानी कि सबसे पहले जो मामला है वहीं पर जाएगा हाई कोर्ट के पास में। तो कह रहा है कि इनमें से कौन से कंसिडर करे जाने चाहिए original jurisdiction of high court. Election of member of parliament and state legislature, revenue matter, contempt of court और यहाँ पर फेडरल डिस्प्यूट्स। तो दोस्तों यहाँ पर ऐसे समझो जो हमारे इलेक्शंस होते हैं जैसे एमपी के या फिर एमएलए, अगर हमारा कोई भी डिस्प्यूट वगैरह हो गया तो हम ऐसा तो है नहीं कि हम सीधा सुप्रीम कोर्ट चले जाए। हमारा यूपी का अगर कोई इलेक्शन है तो हम यूपी के हाई कोर्ट के अंदर में जाएंगे सबसे पहले। तो यहाँ पर सबसे पहला जो राइट होता है वो हाई कोर्ट को मिलता है। रेवेन्यू मैटर, सपोज करो यूपी का कोई बात कर, करते हैं तो यहाँ पर क्या कि कोई भी अगर दिक्कत परेशानी आती है पैसे से रिलेटेड तो यहाँ पर क्या है हम हाई कोर्ट के पास में जाएंगे, सही है। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट तो बिल्कुल ठीक है, ये भी यहाँ पर आएगा। फेडरल डिस्प्यूट्स, तो दोस्तों यहाँ पर जो वर्ड है ना फेडरल डिस्प्यूट्स, सपोज करो फेडरल के अंदर में क्या है, आपने देखा होगा कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, फेडरल के अंदर में हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट और इधर स्टेट गवर्नमेंट आती है। तो जब यहाँ पर सेंटर और स्टेट आ जाएगी तो ये जो फेडरल डिस्प्यूट्स होगा ये इसकी पहले सबसे पहले सुनवाई सुप्रीम कोर्ट, कोर्ट करेगा, ना कि हाई कोर्ट। तो फोर्थ स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, फोर्थ को एलिमिनेट भी कर दोगे तो हमारी शुरू की तीन स्टेटमेंट जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगी। अब इलेवंथ क्वेश्चन को देखते हैं, कहता है which of the following statement is या are correct regarding the model of secularism followed in India. So दोस्तों यहाँ पर सेक्युलरिज्म के बारे में बातचीत करी जा रही है।
तो आपने देखा होगा सेक्युलरिज्म हमको दो टाइप के देखने को मिलता है, एक आता है वेस्टर्न सेक्युलरिज्म, दूसरा आता है इंडियन सेक्युलरिज्म। और यहाँ पर जब भी वेस्टर्न के बारे में बात करी जाती है तब हमेशा फ्रांस का एग्जाम्पल दिया जाता है, ये हमने लास्ट के लेक्चर में भी देखा था। तो सेक्युलरिज्म के बारे में बात करेंगे। कहता है it is based on the principle of separation of state and religion, वो भी इंडियन सेक्युलरिज्म की गलत हो जाएगी दोस्तों। यहाँ पर क्या है, ये वेस्टर्न सेक्युलरिज्म की डेफिनेशन है। तो यहाँ पर क्या है कि इंडियन स्टेट क्या है, एक तरीके से इंटरफेयर कर सकती है जब जरूरत पड़ सकती है। तो यहाँ पर सेकंड कहता है Indian secularism does not allow state supported religious reforms, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। सो दोस्तों आपने देखा होगा जैसे अनटचेबिलिटी है, तो ये अनटचेबिलिटी एक क्या है, एक तरीके से सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस है, रिलीजियस प्रैक्टिस हिंदुइज्म में देखने को मिलती थी। तो यहाँ पर क्या है कि स्टेट का इंटरफेयर देखने को मिला, जिसकी वजह से क्या है ये अनटचेबिलिटी को एबॉलिश कर दिया गया हमारे आर्टिकल 17 के अंदर में। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर स्टेट का इंटरफेयर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो है सेकंड स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगी। तो जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो यहाँ पर डी हो जाएगा, neither one nor to. Twelfth यानी कि अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, कहता है consider the following statement regarding economic inequality. So दोस्तों यहाँ पर इकोनॉमिक इनइक्वालिटी के बारे में बातचीत करी जा रही है। तो सपोज करो इकोनॉमिक का क्या मतलब है, पैसे से रिलेटेड, यानी कि मनी से लेकर के हमको इनइक्वालिटी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर यानी कि हम कह सकते हैं कुछ लोग बहुत रिच है, कुछ लोग बहुत ज़्यादा पुअर है, यानी कि हम कह सकते हैं एक इस तरीके से हम क्या है ये इंडिकेटर से बता सकते हैं इतनी इकोनॉमिक इनइक्वालिटी देखने को मिलती है। दूसरा क्राइटेरिया ये हो सकता है पॉवर्टी लाइन, यानी कि पॉवर्टी लाइन के हमने ऊपर बता दी इतने लोग क्या है इतने अमीर हैं और इसके नीचे वाले क्या हैं इतने गरीब हैं। और इससे पहले हमने देखा था कि एक पॉवर्टी लाइन होती है हमारी, इससे ऊपर क्या है कि जो कभी ऊपर पॉवर्टी लाइन के ऊपर भी आ जाता है कभी नीचे भी आ जाता है, इसको बोला जाता है चर्निंग पुअर। फिर यहाँ पर कुछ ऐसे लोग होते हैं जो थोड़े से अमीर होते हैं, फिर हमेशा ऊपर होते हैं जो अमीर रहते हैं, फिर गरीब और हमेशा गरीब। तो इस तरीके से पांच टाइप के हमने पुअर भी देखे थे। तो यहाँ पर कहता है कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटी के बारे में हमको बताना है। कहता है economic inequality can be measured by estimating the number of people who live below the poverty line. So दोस्तों यहाँ पर हम बिल्कुल बिलो द पॉवर्टी लाइन देख के बता सकते हैं कितने लोग गरीबी में रह रहे हैं, इकोनॉमिक इनइक्वालिटी हमको देखने को मिलती है। सेकंड कहता है poverty declined faster in India after 1991 compared with pre 1991 period. तो ये स्टेटमेंट भी ठीक है। सो दोस्तों आपने देखा होगा कि जैसे 1947 का पीरियड था, इंडिया आज़ाद हो जाता है, 1991 में रिफॉर्म्स लेता है और आज 2023 चल रहा है। तो यहाँ पर देखोगे ना इस वाले टाइम पीरियड से तो जो सालाना हमारी पॉवर्टी रिडक्शन रेट था वो था 0.34 के आसपास में, लेकिन 1990 के बाद में 1.34 अराउंड इतना हमको देखने को मिलता है। यानी कि हमको सालाना पॉवर्टी रिडक्शन में हमको इम्प्रूवमेंट देखने को मिलती है एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद में। तो सेकंड स्टेटमेंट ठीक है। थर्ड कहता है LPG reforms of 1991 were successfully in reducing poverty in India. So ये भी स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। तो हमारा आंसर यहाँ पर तीन हो जाएगा, तीनों स्टेटमेंट ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which of the following actions can be useful in making development process more equitable and sustainable. So दोस्तों यहाँ पर कह रहा है कि हम ऐसे कौन से एक्शंस करें ताकि जो हमारा डेवलपमेंट प्रोसेस है उस वो क्या है वो इक्विटेबल हो सके और सस्टेनेबल हो गए, यानी कि इक्वल के बारे में बात कर रहा है। तो कहता है कि viewing private property as common property of all humanity. So दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। सपोज करो आपकी कोई प्रॉपर्टी है और एकदम से बोल दिया जाए ये कॉमन प्रॉपर्टी है हर एक ह्यूमैनिटी के लिए, तो यहाँ पर हमको कहीं इक्विटेबल तो देखने को मिला ही नहीं, ये तो आपके साथ में डिस्क्रिमिनेशन हो गया। तो ये और ये कोई डेवलपमेंट प्रोसेस नहीं है कि एक की प्रॉपर्टी छीन के दूसरों को दे दी जाए, वो सब में बांट दी जाए, तो ये कोई तरीका नहीं होता, तो ये गलत हो जाएगी। सेकंड कहता है increasing powers and resources of local bodies. तो दोस्तों ये बिल्कुल हमारी स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। जैसे डिसेंट्रलाइजेशन की बात करी जाती है, अगर हमको सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना है, यानी कि अगर ये इंडिया क्या है बहुत बड़ा इंडिया है, तो अगर हम सेंट्रलाइजेशन की बात करेंगे तो यहाँ पर क्या है कि डेवलपमेंट नहीं कर पाएंगे सभी लोगों का बराबरी। लेकिन अगर हम डिसेंट्रलाइजेशन कर दें, तभी आपने देखा होगा कि कैसे इंडिया में पंचायत और म्यूनसिपैलिटी आती है, ताकि हम लोकल लेवल पर क्या है डेवलपमेंट कर सके, हम इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन कर सके। तो यहीं पर सोच होती है कि हम पावर और रिसोर्सेज को लोकल बॉडीज़ को दे दें ताकि डेवलपमेंट प्रोसेस इक्विटेबल और सस्टेनेबल हो जाए, तो ठीक रहेगी ये स्टेटमेंट। थर्ड कहता है selection of development priorities at the higher levels of political leadership. So दोस्तों यहाँ पर ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। यहाँ पर जब हायर लेवल की बात कर रहा है यानी कि सेंट्रलाइजेशन की बात कर रहा है, जब भी सेंट्रलाइजेशन होगा तब भी क्या है हमारा इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो सकता। तो हमारा जब भी अगर डिसेंट्रलाइजेशन की बात करता है तो हमारी स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। तो ये यानी कि सिर्फ और सिर्फ करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट होगी। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है regionalism in post independent India can be associated with demands for. So दोस्तों यहाँ पर रीजनलिज्म के बारे में बात कर रहा है। हमने इससे पहले वाले लेक्चर में देखा रीजनलिज्म यानी कि हर कोई एक अपना क्या है अपनी एक पॉलिटिकल आइडेंटिटी बनाना चाहता है, अपना अलग देश डिमांड करता है। जैसे पाकिस्तान, वो पंजाब के अंदर में खालिस्तान, ग्रेटर नागालिम की बात कर रहा है, त्रिपुरा वाले भी अपना ग्रेटर त्रिपुरा लैंड बनाना चाहते थे, इस तरीके से। तो यहाँ पर कह रहा है कि इनमें से पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया क्या एसोसिएटेड है रीजनलिज्म को। तो अब यहाँ पर देखा होगा आपने जैसे क्या है यहाँ पर जम्मू कश्मीर है, तो ये जम्मू कश्मीर भी क्या है एक तरीके से रीजनलिज्म की ही डिमांड उठाता था। तो अब यहाँ पर कह रहा है पॉलिटिकल ऑटोक्रेसी। दोस्तों यहाँ पर पॉलिटिकल ऑटोक्रेसी बोल रहा है। अगर यहाँ पर पॉलिटिकल ऑटोनॉमी बोलता है यानी कि जो एक सेपरेट एरिया यानी कि इसकी बात करते हैं ये पंजाब वाले की, अगर ये डिमांड करे हमको पॉलिटिकल ऑटोनॉमी चाहिए यानी कि हमको एक अलग एक तरीके से दर्जा दे दो पॉलिटिकली, तो ये क्या है कि रीजनलिज्म की टेंडेंसी होती है। पॉलिटिकल ऑटोनॉमी तो होती है रीजनलिज्म की टेंडेंसी, लेकिन पॉलिटिकल ऑटोक्रेसी ये कोई वर्ड नहीं होता रीजनलिज्म में। तो याद रखना ऑटोनॉमी और ऑटोक्रेसी में फ़र्क होता है।
सेकंड कहता है रिलीजियस आइडेंटिटी को देखकर क्या है हम वो कर सकते हैं, रीजनलिज्म बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। एक धर्म के लोग हैं, यहाँ पर कह रहे हैं भैया हम गुजरात के हैं, हमको क्या है कि गुजराती आती है, हमारा ये धर्म है, हमारी रिलीजियस आइडेंटिटी है, तो हमको इसको देख के क्या है हमारा सेपरेट एरिया कर दो। बिल्कुल इस तरीके से इसी डिमांड को रिलीजियस एक तरीके से रीजनलिज्म बोला जाता है। कल्चरल एस्पिरेशन, बिल्कुल ये भी हमारा आंसर होगा, यानी कि हमारा जो आंसर होगा सेकंड एंड थ्री होगा। और अगर हम वन को एलिमिनेट कर दे तो हमारा answer correct second and three automatically आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which article of the constitution of India safeguard one's right to marry the person of one's choice. Article 19, 21, 25, 29। So दोस्तों यहाँ पर ये बात कर रहा है राइट टू मैरी की, तो यहाँ पर क्या है कि हमारे ना दो आर्टिकल है जिसमें आपको कन्फ्यूजन देखने को मिल सकती है, एक आर्टिकल 19 और एक 21 के अंदर में। तो आर्टिकल 25 क्या है, ये हमारा बोलता है हम कैसे अपने रिलीजन को प्रोफेस कर सकते हैं, तो ये तो होगा नहीं। आर्टिकल 29 माइनॉरिटी के लिए कहता है, ये भी नहीं होगा। और आर्टिकल 19 हमको फ्रीडम के बारे में बोलता है, जैसे स्पीच एंड एक्सप्रेशन, और इसके अंदर में क्या है हमको छः आर्टिकल से देखने को मिलता है, जैसे FOSI freedom of speech and expression. फिर उसके बाद में हम क्या है कहीं असेंबल हो सकते हैं, एसोसिएशन कर सकते हैं, यहाँ पर इंडिया में कहीं मूव कर सकते हैं, कहीं सेटल हो सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं। तो हमको छः ये क्या है फ्रीडम देखने को मिलती है। तो इसके अंदर में भी मैरी का तो कोई प्रोविज़न आ ही नहीं रहा। आर्टिकल 21 के अंदर में क्या है सुप्रीम कोर्ट ने भी बोल रखा है, तो हमारा क्या है जो राइट टू मैरी है वो हमारा राइट टू लाइफ के अंदर में आता है 21 के अंदर में, तो याद रखना। अब यहाँ पर आज का सिक्सटीन क्वेश्चन देखते हैं, कहता है with reference to environmental movements in India after independence consider the following statement. So दोस्तों यहाँ पर ये इन्वायरमेंटल मूवमेंट के बारे में बात कर रहा है, जब इंडिया उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो जाता है उसके बाद के आपने बहुत सुना होगा चिपको मूवमेंट, और ये बहुत ज़्यादा एनसीईआरटी में भी देखा होगा कि कैसे छोटे छोटे बच्चे पेड़ों से क्या है चिपक जाते हैं और यहाँ पर क्या है इनको काटने नहीं देते, ये क्या है ये चिपको मूवमेंट होता है, तो यहाँ से चिपक जाता है इस तरीके से। तो अब यहाँ पर कहता है जो चिपको मूवमेंट है took up economic and social issues along with protection of trees, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ये हमारा इन्वायरमेंटल मूवमेंट था। सेकंड कहता है save silent valley movement was launched in Andhra Pradesh against the mining activities. So दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, जो हमारा सेव साइलेंट वैली मूवमेंट था ना ये हमको केरला के अंदर में देखने को मिलता है, और यहाँ पर क्या है जो भी हमारे केरला के अंदर में फॉरेस्ट है इसको कंजर्व करने की बात करी जा रही थी, जो केरला के अंदर में हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट बनाए जा रहे थे, डैम वगैरह बनाए जा रहे थे, जिसकी वजह से पे-, पेड़ों की कटाई छटाई हो रही थी। तो लोग बाग ने साइलेंट वैली जो मूवमेंट, ये एक तरीके से इन्वायरमेंटल मूवमेंट था, ये केरला के अंदर में देखने को मिलता है। तो सिर्फ और सिर्फ हमारी पहली स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है consider the following statement regarding the communist party in India. So दोस्तों सबसे पहले इसका बेसिक जानेंगे। तो आपने देखा होगा कि 1925 में क्या है, ये इंडिया का मैप हो गया। अब यहाँ पर आप देख रहे हो ये यूपी का मैप हो गया और यहाँ पर आप देखोगे ये जो छोटी सी जगह ये क्या है, कानपुर है। तो कानपुर के अंदर में 1925 में क्या होता है, एक सेशन होता है कम्युनिस्ट पार्टी इस तरीके से 1925 में क्या होता है, कम्युनिस्ट पार्टी का जब ये सेशन होता है ना तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया बना दी जाती है। तो अब यहाँ पर 1925 में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया बन जाती है। फिर आपने देखा होगा कि जो 1934 में एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की बात की डिमांड उठा उठाई जाती है ना, वो एम एन रॉय के द्वारा उठाई उठाई जाती है। और ये एम एन रॉय क्या है, कम्युनिस्ट पार्टी के एक तरीके से सदस्य होते हैं। ठीक है, इतना हो गया। 1925 में जब ये बन जाती है तो आपने देखा होगा कि ये क्या है, कम्युनिज्म की एक आइडियोलॉजी के ऊपर बेस है। तो यहाँ पर जो उस टाइम ब्रिटिश की सरकार थी इनको क्या करा, बहुत बार बैन कर दिया। फिर आपने देखा होगा 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है, इसके तहत में 1937 में क्या होता है, इलेक्शंस कंडक्ट कराए जाते हैं। तो यहाँ पर जब सरकार आती है कांग्रेस पार्टी की, तो 1937 में इस कम्युनि ये जो कम्युनिस्ट पार्टी है इसको क्या करती है, बैन हटा देती है इसके ऊपर से। तो ये सारी की सारी चीज़ें होती है। फिर 1947 में इंडिया आज़ाद हो जाता है। फिर उसके बाद में आप देखोगे 1967 या 64 का टाइम पीरियड था, ये क्या है, कम्युनिस्ट पार्टी दो हिस्सों में टूट जाती है, एक होती है सीपीआई और एक हो जाती है सीपीआई एम यानी कि communist party of India Maoist. तो ये सारा का सारा बेसिक देखा। कहता है जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की got split up into two factions immediately after India's independence. तो दोस्तों ये तुरंत एक तरीके से स्प्लिट नहीं होती, 1964 या फिर 1967 का टाइम पीरियड था तब जा करके ये होती है, यानी कि 15 से 20 सालों के बाद जाके होती है। तो पहली स्टेटमेंट को हम एलिमिनेट भी कर देंगे तो हमारा आंसर सेकंड एंड थर्ड ठीक हो जाएगा। सेकंड स्टेटमेंट कहता है India's first democratically elected communist government was formed by Communist Party of India in Kerala. तो दोस्तों ये भी स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। जो इंडिया की पहली डेमोक्रेटिक इलेक्टेड कम्युनिस्ट पार्टी होती है ना, ये केरला के अंदर में फॉर्म होती है। तो याद रखना जब इंडिया में इलेक्शंस होते हैं तो सबसे पहली बार केरला के अंदर में क्या होता है, सीपीआई जीत करके आती है। तो ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर कहता है CPI emerge as the largest opposition party in the first general elections to Lok Sabha. So दोस्तों आप ऐसे समझो, जब हमारा उन्नीस सौ बावन में क्या होता है, पहली बार जनरल इलेक्शंस होते हैं आज़ादी के बाद में, तो अब यहाँ पर क्या होता है, टोटल 401 सीटों पर लड़ाई लड़ी जाती है इलेक्शंस की। तो सबसे नंबर वन पर जो पार्टी आती है वो कांग्रेस आती है, आपको पता होगा। फिर उसके बाद में जो सेकंड नंबर पर पार्टी आती है वो सीपीआई बनती है, यानी कि ये ऑपोजिशन में सबसे सेकंड नंबर पर पार्टी आती है। तो यही थर्ड स्टेटमेंट कह रहा है कि सीपीआई जो है लार्जेस्ट अपोजिशन पार्टी बनती है पहले जनरल इलेक्शन लोकसभा में, ठीक है। फोर्थ कहता है Communist Party of India was declared illegal in 1937 when Congress ministries came to power. ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। कांग्रेस पार्टी ने इसके ऊपर जो बैन अंग्रेजों ने लगाया था, इस बैन को कांग्रेस पार्टी ने हटाया था। तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा सिर्फ और सिर्फ सेकंड एंड थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर हमारी ठीक हो जाएगी।
अब यहाँ पर 18 क्वेश्चन को देखेंगे, कहता है which of the following ideas did not form part of the early phase of India's development policy. So दोस्तों यहाँ पर अर्ली डेवलपमेंट पॉलिसी के बारे में बात कर रहा है इंडिया की। तो अब आपने देखा जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या है, इंडिया आज़ाद हो जाता है, तो इससे लेकर के उन्नीस सौ इक्यानवे का एक पीरियड था, उसके बाद में क्या है पोस्ट रिफॉर्म वाला पीरियड देखने को मिलता है। तो आप ऐसे याद रखना अर्ली जो फेज है ना हमको ये वाले टाइम पीरियड में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर कह रहा है कि did not, not बोला जा रहा है कि जो पार्ट नहीं था, तो प्लानिंग, तो आपने देखा होगा इक्यानवे, उन्नीस सौ इक्यावन बावन में क्या है प्लानिंग कमीशन बनाई जाती है, उसके तहत में उन्नीस सौ इक्यावन में प्लानिंग कमीशन सेटअप करी जाती है, बावन में आ जाती है। इस तरीके से प्लानिंग कमीशन तो भैया पार्ट होती है इंडिया की अर्ली डेवलपमेंट पॉलिसी। फिर कोऑपरेटिव फार्मिंग की बात करें तो जैसे सेकंड फाइव ईयर प्लान वगैरह था, तो इसके अंदर में कोऑपरेटिव फाइव यानी कि सेकंड उसमें नहीं, ग्रीन रिवॉल्यूशन की जब बात करी गई थी उन्नीस सौ साठ मिड वाले टाइम पीरियड में, तो ये भी हमारा पार्ट था अर्ली डेवलपमेंट पॉलिसी का। फिर कहता है लिबरलाइजेशन ऑफ इकोनॉमी, तो ये हमारा पार्ट नहीं था, ये आपने देखा कैसे नाइनटीन नाइन्टी वन के बाद में क्या रिफॉर्म्स वगैरह लिए गए थे, तो थर्ड हमारा इसमें नहीं होगा। सेल्फ सफिशिएंसी, सो दोस्तों यहाँ पर सेल्फ सफिशिएंसी की बात करें तो यहाँ पर आत्मनिर्भर भारत पहले ही कर दी गई थी नाइनटीन फिफ्टीज़ और सिक्सटी के टाइम पीरियड में, जैसे फूड के बारे में कह लो, किसी भी चीज़ के बारे में कह रहा हूँ। लैंड रिफॉर्म्स, आपने देखा होगा कि बहुत सारे एग्रेरियन लैंड रिफॉर्म्स लाए गए थे, सीलिंग एक्ट वगैरह लाए गए, ये सारी की सारी चीज़ें, तो यानी कि ये तो हमारे अर्ली डेवलपमेंट के थे, हमारा थर्ड आंसर हो जाएगा इसके अंदर में, जो हमारा अर्ली फेज का नहीं था, तो यानी कि ये हमारा आंसर ठीक हो जाएगा इसके अंदर में। अब यहाँ पर नाइनटीन क्वेश्चन को देखेंगे, कहता है with reference to India external relations with China since independence consider the following statement. So दोस्तों यहाँ पर इंडिया चाइना के रिलेशन के बारे में बात कर रहा है, जब इंडिया आज़ाद हो जाता है उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में। कहता है after the Chinese revolution in nineteen forty nine India was one of the first countries to recognise the communist government in China. ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। चाइना जैसे ही यहाँ पर कम्युनिस्ट गवर्नमेंट रिवॉल्यूशन लेकर के आती है तो नेहरू जी ने सबसे पहले यहाँ पर क्या है इनको एक तरीके से रिकॉग्नाइज कर लिया था कि हाँ भैया यही चाइना की गवर्नमेंट है, तो ठीक है। सेकंड कहता है in nineteen sixty two paramilitary force was raised to recognise security setup along the Indo Tibetan border. So दोस्तों ये भी स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। आप ऐसे समझो जो नाइनटीन सिक्सटी टू का वॉर होता है ना इंडिया चाइना के बीच में, तो जब यहाँ पर इंडिया एक तरीके से हार जाता है तो यहाँ पर जो हमारे बॉर्डर की रखवाली करने का जिम्मा था वो यहाँ पर क्या है जो हमारी पुलिस फोर्स थी इसको दिया गया था। लेकिन उसके बाद में क्या होता है जो हमारी I T B P है इसको जिम्मा दे दिया जाता है कि आप क्या करोगे इंडिया और चाइना की बॉर्डर की रखवाली करोगे। तो यहाँ पर यही कह रहा है जो नाइनटीन सिक्सटी टू में पैरामिलिट्री फोर्स है जो हमारी I T B P है इसको उठाया गया ताकि ये सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगी इंडो तिब्बतन बॉर्डर पर, तो ठीक हो जाएगी। थर्ड कहता है the main cause of Chinese invasion in nineteen sixty two was a dispute over the sovereignty of Aksai Chin and Arunachal Pradesh border region. So दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। जो मेन कॉज होता है वो ये था नाइनटीन फिफ्टी नाइन में क्या है कि जो दलाई लामा है वो तिब्बत से भाग करके इंडिया के, इंडिया के पास में शरण ले लेते हैं और हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में ये रहने लग जाते हैं। तो इस वजह से चाइना को ये बहुत बुरा लगता है कि इंडिया ने क्यों यहाँ पर इनको शरण दे दी, जिसकी वजह से 1962 में इंडिया और चाइना की लड़ाई हो जाती है। और जब इंडिया हार जाता है तो इंडिया का जो अक्साई चीन वाला एरिया है ये चाइना कब्जा कर लेता है। तो यानी कि सिर्फ और सिर्फ हमारी जो है पहली और दूसरी स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगी इसके अंदर में। आज का लास्ट का ट्वेंटी नंबर वाला क्वेश्चन देखेंगे, कहता है which one of the following categories of fundamental rights incorporate protection against untouchability as a form of discrimination. So दोस्तों आपको पता है ये फंडामेंटल राइट के बारे में बात कर रहा है। तो टोटल हमारे टोटल स्टार्टिंग में सात फंडामेंटल राइट्स थे, लेकिन जो हमारा राइट टू प्रॉपर्टी है इसको हटा दिया जाता है फोर्टी फोर अमेंडमेंट नाइनटीन सेवेंटी एट में। तो आज की डेट में हमारे टोटल छः फंडामेंटल राइट्स हैं, जिसको हमने क्या है कुछ पार्ट्स में क्लासीफाई कर रखा है। जैसे हमारे आर्टिकल टोटल कितने हैं, बारह से लेकर के पैंतीस के बीच में देखने को मिलता है। तो हमारे जो आर्टिकल्स हैं जैसे हमने डिफाइन कर रखा है आर्टिकल चौदह से अट्ठारह एक कैटेगरी में रहेंगे, उन्नीस से बाईस एक में रहेंगे, तेईस से चौबीस एक कैटेगरी में रहेंगे, पच्चीस से लेकर के अट्ठाईस एक कैटेगरी में रहेंगे, उनतीस से लेकर के तीस एक कैटेगरी में रहेंगे और आर्टिकल इकतीस हमने हटा दिया था और जो आर्टिकल बत्तीस है ये राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी की कैटेगरी में रखा जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से क्या है हमने फंडामेंटल राइट्स को क्लासीफाई कर रखा है। तो ये जो ग्रुप है ना इनका सबका अलग अलग नाम है। जैसे चौदह से अट्ठारह को बोला जाता है राइट टू इक्वालिटी के अंदर में, उन्नीस से बाईस को बोला जाता है राइट टू फ्रीडम कैटेगरी में, तेईस से चौबीस में राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन के बोला जाता है और यहाँ पर जो हमारा फोर्थ नंबर का है इसमें बोला जाता है right to freedom of religion यहाँ पर दे रखी है, राइट टू माइनॉरिटीज़ यहाँ पर दे रखी है और उसके बाद में क्या है right to educational right to educational right यहाँ पर दे रखा है उनतीस तीस में और आर्टिकल बत्तीस राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी। तो यहाँ पर कह रहा है जो अनटचेबिलिटी है, तो जो अनटचेबिलिटी का आर्टिकल है वो आर्टिकल नंबर सेवनटीन यानी कि राइट टू इक्वालिटी में हमको देखने को मिलता है। तो हमारा जो आंसर है इसके अंदर में डी होगा। सो दोस्तों ये थे हमारे आज के बीस question. So thank you guys.